पर उन्होंने इतना जादा पाप किया कि परमेश्वर को दुख हुआ कि उसने उन्हें बनाया था। उसने पृत्वी पर से हर एक को मिटाने के लिए एक जल प्रलै भेजने का निर्नय किया। यहाँ पर नूह नाम का एक मनुष्य था जो अन्य लोगों के समान नहीं था। नूह ने परमेश्वर से प्रेम किया और उसके आज्या का पालन किया। परमेश्वर ने नूह और उसके परिवार को जल प्रलै से बचाने का निर्नय किया। परमेश्वर ने नूह को जल प्रलै के बारे में सावधान किया। उसने उसे एक नीची छत, तीन कोट्रियों, एक खिड़की और एक द्वार के साथ एक विश्चाल जहाज बनाने को कहा। आज्या कारिता में नूह ने इसका निर्मान किया। परमेश्वर ने नूह को प्रतेक जानवर की किस्मों में दो दो करके लेने को कहा। एक नर एक नारी तब नूह उसका परिवार और जानवर जहाज के अंदर गए। परमेश्वर ने द्वार को बंद कर दिया। चालीस दिन और चालीस रात तक बारिश आती रही। पानी आकाश से गिरा और समुत्रों और जीलों से भी उपर आया। यहां तक की सबसे उचे पहाड भी पानी में दूब गए। इन सब के दोरान नूह उसका परिवार और सभी जानवर पाड़ के जल के उपर तैरते जहाज में सुरक्षित थे। परमेश्वर एक पल के लिए भी नूह को भूला नहीं था। परमेश्वर ने हवा चलाई। पानी सूखने लगा। जहाज अरारात पहाड पर ठहर गया। नूह ने एक कबूतरी को भेजा। जब वो वापस नहीं आई, तो वो जान गया कि अब सब सुरक्षित थे। जब पृत्वी सूख गई, परमेश्वर ने उन्हें बाहर आने के लिए कहा। उसने आकाश में एक इंद्रधनुष को वादे के रूप में रख कर कहा। कि वो कभी भी पूरी पृत्वी को जल प्रलैद्वारा दोबारा नाश्ड नहीं करेगा।